नमस्कार, आज के इस वीडियो में हम HPPSC से रिलेटेड कुछ एग्जाम के जो क्वेश्चंस हैं, जेई क्वेश्चंस जो आ सकते हैं आपको, तो उसको करेंगे, current affairs भी करेंगे यहाँ पे। तो आइए चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। लाइक कीजिएगा वीडियो को, शेयर कीजिएगा और सब्सक्राइब कीजिएगा चैनल को। चलते हैं फर्स्ट क्वेश्चन की ओर। Which of the following statement is correct about Ayushman Bharat Pradhanmantri Jan Arogya Yojana? हम इस योजना को शॉर्ट फॉर्म में A B P M J A Y के नाम से जानते हैं, आयुष्मान भारत प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना के नाम से। याद रखो कि ये जो स्कीम है ये सेंट्रली स्पॉन्सर्ड स्कीम है और 23 सितंबर 2018 को जो है इसको लॉन्च किया गया था और इसको जो है कंप्लीट हुए हुए 3 साल हो चुके हैं। याद रखो कि वर्ल्ड की largest largest health insurance scheme है, ये world's largest health insurance scheme है जो कि फुल्ली फाइनेंस्ड है स्टेट सेंट्रल गवर्नमेंट से। किससे? सेंट्रल गवर्नमेंट से, ना कि एडीबी से। तो ए स्टेटमेंट बिल्कुल करेक्ट नहीं है, बिल्कुल इनकरेक्ट है। दूसरी याद रखो कि इसमें याद रखना है आपको 5 लाख तक का जो है वो बीमा होगा। क्या होगा आपका? इंश्योरेंस होगा। कितने लाख तक का? 5 लाख तक का जो है वो बीमा होगा। और वो आपका टर्शरी और जो सेकेंडरी जो केयर हॉस्पिटलाइजेशन होती है, केयर होती है, उसमें आपका जो है 5 लाख का जो है वो तक का बीमा होगा और पब्लिक और प्राइवेट हॉस्पिटल्स में जो है सब जो है स्कीम जो है वो लागू होगी। तो ये स्टेटमेंट भी गलत है क्योंकि इसमें 10 करोड़ फैम, पर फैमिली जो है वो बीमा लिखा हुआ था, याद रखना है, ठीक है। तो ये भी जो है दोनों स्टेटमेंट गलत है। अब याद रखो कि यहाँ पर 5 लाख पुअर फैमिलीज को जो है वो यहाँ पर ये बात की गई है कि वो है कि कवर मिलेगा, नहीं, ये भी बिल्कुल गलत स्टेटमेंट है। यहाँ पे 10 करोड़ जो फैमिलीज हैं वो आपकी इसके अंदर जाओ कवर अप हो जाएंगी और करीब करीब 50 करोड़ बेनिफिशरीज जाओ उनको बेनिफिट मिलेगा यहाँ पे, ठीक है, याद रखना है। तो यहाँ पे all statements are incorrect, D option बिल्कुल करेक्ट है। याद रखिए यहाँ पे जाओ प्रोवाइड आपको किया जाएगा कैशलेस एक्सेस जो है हेल्थ केयर सर्विसेज के लिए, ठीक है। और नेशनल हेल्थ अथॉरिटी जो है इसकी नोडल एजेंसी है जो कि इसके लिए जो है वो रिस्पॉन्सिबल है और ये सेंट्रली स्पॉन्सर्ड स्कीम है with central sector components, with central sector components. और देखो हिमाचल प्रदेश गवर्नमेंट ने जो है इसी की तर्ज पे हिम आरोग्य योजना जो है वो चलाई हुई है, ठीक है, याद रखना है। जो आयुष्मान भारत की योजना के तहत नहीं आते हैं वो हिम आरोग्य योजना के तहत जो है वो ये आएंगे, याद रखना है, ठीक है, ये आपको याद रखना है। तो यहाँ पे डी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट है। नेक्स्ट देखिए, the Ayushman Bharat digital mission was recently launched by Prime Minister Narendra Modi. This mission provide a health digital health ID to the people. Which of the following statement is correct about this mission? देखो आयुष्मान भारत डिजिटल मिशन जो है वो अभी हाल ही में जो है वो जब आपके 3 साल कंप्लीट हुए थे आपके आ, इसके जो आपका आयुष्मान भारत प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना है इसके कंप्लीट हुए थे, तो याद रखो कि उसके जो है वो उपलक्ष्य में प्रधानमंत्री ने जो है वो एक आयुष्मान भारत डिजिटल मिशन जो है वो लॉन्च किया गया था। अब इसमें क्या होगा कि आपको डिजिटल हेल्थ आईडी जो है वो पीपल को मिलेगी, ठीक है। तो इनमें से कौन सी स्टेटमेंट जो है वो करेक्ट है ये बताना है आपको। याद रखिए कि जो स्कीम है वो आपकी आयुष्मान भारत प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना के तहत आएगी, ये भी आपको पता है, तो ये स्टेटमेंट करेक्ट है। तो यहाँ पे देखो second statement, every citizen of India will get health ID card. उनको जो है वो हर एक सिटीजन, सिटीजन जो है वो इंडिया का उसको हेल्थ आईडी कार्ड जो है वो दिए जाएंगे, जिसमें उसका मेडिकल जो डिटेल्स है पर्सन की वो स्टोर होंगी। और ये भी याद रखो ये प्रोग्राम जो है अभी शुरुआत में जाओ पायलट फेज पे जाओ सिक्स यूनियन टेरिटरीज में जाओ चल रहा है। Chandigarh, Ladakh, Dadra and Nagar Haveli, Daman and Diu, Puducherry, Andaman and Nicobar island और लक्षद्वीप में यही जो है वो चल रहा है सिक्स यूनियन टेरिटरीज में, ठीक है। कुछ समय बाद जो है पूरे जो है भारतवर्ष में लागू हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे ऑल स्टेटमेंट्स आर करेक्ट, यहाँ पे ऑल स्टेटमेंट्स आर करेक्ट आपको देखने को मिल रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे डी ऑप्शन बिल्कुल राइट आंसर है। तो अगर आपने GK TRICK APP को डाउनलोड नहीं किया तो डाउनलोड कीजिए, लिंक उसका डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाला हुआ है, वहां से डाउनलोड कर सकते हैं। मेरे द्वारा यहाँ पे जो है Naib Tehsildar का जो है कोर्स जो है चलाया जा रहा है और आज से वहाँ पे जो है जो आपकी मॉडर्न हिस्ट्री है वहाँ पे स्टार्ट होने वाली है। ज्योग्राफी एंड पॉलिटिकल साइंस हमने कंप्लीट करा दी है, तो आप उसको जो है ज्वाइन कर सकते हैं। लाइव सेशन जो है वो पाँच बजे चलता है। करना क्या है, GK TRICK APP को डाउनलोड कीजिए, लिंक उसका डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, नंबर से वहाँ पे एनरोल करना है। जब आपको एनरोल कर लेंगे तो बैच जो आपको GK TRICK APP है वो कंप्लीटली खुल जाएगी। बैच का सेक्शन नीचे आपको देखने को मिलेगा, उस पर क्लिक कीजिएगा, देन प्लस आइकन पे क्लिक कीजिएगा, देन आपको जो है GK TRICK कोड डालना है। क्या डालना है, GK TRICK कोड डालना है। देन आप जाओ उसके बाद जो है मेरे को शाम को पाँच बजे डेली लाइव सेशन में जुड़ सकते हैं मेरे साथ आप। आपको सिर्फ जो है टाइमिंग याद रखनी है शाम को पाँच बजे की, तो आप इसमें जो है जुड़ सकते हैं। तो आपको यहाँ पे जो है HPSSC की क्लासेस और HPPSC की क्लासेस भी मिलेगी और विद नोट्स आपको जो है क्लासेस ली जा रही हैं, तो आप इसको जो है दौड़ देख सकते हैं। स्टोर सेक्शन में सब कुछ आपको मिल जाएगा, लिंक उसके भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए हुए हैं कोर्सेज के। तो SHUBHAM GK TRICK चैनल जो है आपका टेलीग्राम चैनल, उसको भी ज्वाइन कीजिएगा। यहाँ पे मैं आपका जो आज का पीडीएफ होगा उसको भी शेयर कर दूंगा और जो भी नोटिफिकेशन होती है वो भी मैं यहाँ पे शेयर कर देता हूँ, तो आप इसको ज्वाइन कर लीजिएगा, ठीक है। अब अगला क्वेश्चन देखते हैं। Who drafted the National Action Plan for Dog-Mediated Rabies Elimination in consultation with the Ministry of Fisheries, Animal Husbandry and Dairying? देखो आपको पता है कि वर्ल्ड रेबीज डे जो है आपका मनाया जाता है, ठीक है। वर्ल्ड रेबीज डे के दिन पर याद रखना है आपको कि सेंट्रल गवर्नमेंट ने एक जो है वो स्कीम जो है एक एक्शन प्लान जो है अनवील किया है, national action plan for dog mediated rabies elimination. इसको क्या बोलते हैं? नेपरी बोलते हैं। क्या बोलते हैं? नेपरी बोलते हैं।
बाय 2030। ये टारगेट रखा हुआ है कि हमें जो है वो रेबीज को एलिमिनेट करना है 2030 तक, याद रखा, याद रखना है आपको। तो इस एक्शन प्लान को किसने ड्राफ्ट किया हुआ है, किसने ड्राफ्ट किया हुआ है? तो याद रखना national centre for disease control द्वारा जाए इसको जाओ, एनसीडीसी द्वारा जाओ ड्राफ्ट किया हुआ है। तो बी ऑप्शन बिल्कुल राइट आंसर है, बी ऑप्शन जाओ इसका बिल्कुल राइट आंसर है। तो रेबीज देखिए, रेबीज जो है आपका एक वायरल ट्रांसमिशन है, वायरस जो है वो के थ्रू जो है ट्रांसमिट होता है और ये डायरेक्ट कॉन्टैक्ट की वजह से जो है ट्रांसफ़र होता है, ठीक है। और याद रखना है कि जो ब्रेन और नर्वस सिस्टम होता है, टिश्यू होता है, उनको जो है ये इन्फेक्ट करता है, सलाइवा को भी जो है इन्फेक्ट करता है ये, ठीक है। अब ये डायरेक्ट कांटेक्ट कैसे होता है आपका, जैसे आपकी ब्रोकन स्किन होती है वहाँ से जो है एंटर कर सकता है, या म्यूकस मेम्ब्रेन से एंटर कर सकता है, या आईज, नोज या माउथ से जो है एंटर कर सकता है ये, ठीक है। तो एनसीडीसी जो है वो ये national centre for disease control जो है वो ये एक्शन प्लान बना रहा है रेबीज कंट्रोल के लिए, रेबीज को एलिमिनेट करने के लिए, किसके कंसंट्रेशन की मदद से, मिनिस्ट्री ऑफ फिशरीज और एनिमल हस्बेंड्री एंड डेयरिंग की मदद से जो है वो बना रहा है। याद रखिए कि आपको जो है वो डॉग बाइट की वजह से ज़्यादातर देखने को मिलता है और इससे जो है नंबर ऑफ डेथ जो है इंक्रीज होती रहती है हर साल, ठीक है। और इंडिया में भी जो है इससे जो है वो काफ़ी ज़्यादा डेथ्स होती है हर साल, तो याद रखना है आपको। तो बी ऑप्शन बिल्कुल राइट आंसर है। नेक्स्ट देखिए, which of the following country host the United Nations food system summit, कौन सी कंट्री द्वारा जो है वो United Nations food system summit जो है वो होस्ट किया गया? तो याद रखिए United Nation system food, United Nation food system summit जो है आपका न्यूयॉर्क, न्यूयॉर्क में हुआ था, यूएसए में। कहाँ पे हुआ था? न्यूयॉर्क यूएसए में हुआ था। तो सी ऑप्शन बिल्कुल राइट आंसर है, सी ऑप्शन बिल्कुल राइट आंसर है। तो ये जो है आपको याद रखना है, ग्लोबल फूड सिस्टम ट्रांसफॉर्मेशन को अचीव करना और सस्टेनेबल डेवलपमेंट को जो है वो गोल्स को अचीव करना है 2030 तक, ठीक है। और इसके तहत सबसे पहले तो याद रखना है कि न्यूट्रिशनल फूड हर एक को प्रोवाइड करना है, ठीक है, और हर एक को जो है वो नॉरिशमेंट जो है प्रोवाइड करना है पीपल को, और एनर्जी को बूस्ट करना है हर एक व्यक्ति की। और याद रखना है कि जो आपके लाइवलीहुड है उसको एडवांस करना है सभी के। और याद रखना है कि यहाँ पर जो स्ट्रेस वगैरह जो है वो उससे जो है वो हर एक व्यक्ति को जो है बाहर निकालना है, इनका मकसद याद रखिएगा। तो ये याद रखिए, यूनाइटेड नेशंस फूड सिस्टम जो समिट है वो 2019 को जैसे अमल आया 16 अक्टूबर 2019 से। क्यों? क्योंकि यूनाइटेड नेशंस सिक्योरिटी जो, जो आपके सेक्रेटरी जनरल है एंटोनियो गुटरेस है, उन्होंने कहा कि हम जो है United Nations food system summit जो है वो आपका लॉन्च करेंगे with the help of three organisation, food and agriculture organisation, international fund for agricultural development और वर्ल्ड फूड प्रोग्राम के थ्रू जो है हम इसको जो है वो स्टार्ट करेंगे। तो न्यू न्यूयॉर्क यूएसए में जाओ इसका जो जो होस्ट किया गया था United Nation food system summit को। और ग्लासगो स्कॉटलैंड में याद रखना है आपको कॉप ट्वेंटी सिक्स की मीटिंग हुई थी, ठीक है। कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज की जो twenty six meeting, conference of parties की ट्वेंटी सेवन्थ मीटिंग जो है आपकी कहाँ हुई थी, आपकी होगी आपकी इजिप्ट में होगी। और इजिप्ट आपको याद रखना है कि आपका जो ब्रिक्स बैंक है, एनडीबी, ब्रिक्स बैंक एनडीबी, उसका नोवा मेंबर बना हुआ है, ये भी आपको याद रखना है। रोम इटली में आपका जो है फूड एंड एग्रीकल्चरल ऑर्गेनाइजेशन जो है आपका उसका हेडक्वार्टर है, ये आपको याद रखना है। नेक्स्ट देखिए, which of the following statement is correct about South Asian Association for Regional Corporation Cooperation. SAARC से रिलेटेड संबंधित जो है यहाँ पे कौन सी स्टेटमेंट करेक्ट है? देखो इंडिया ने 2014 के बाहर जो है बाद जो है सार्क में जो है सम्मेलन में जो है भा, भा, भाग नहीं लिया है। और इंडिया क्या 2014 के बाद जो है सार्क का कोई भी समिट जो है वो नहीं हुआ है। तो याद रखो सार्क में आपके जो है वो करीब करीब आठ देश हैं, इंडिया, मोरी आपका आ, पाकिस्तान, अफगानिस्तान, बांग्लादेश, भूटान, नेपाल, मालदीव्स, श्रीलंका, ठीक है। ये आपके जो आपके आठ देश करीब करीब यहाँ पे देखने को मिलते हैं। सार्क का जो हेडक्वार्टर है आपका काठमांडू नेपाल में है। कहाँ पर आपका? काठमांडू नेपाल में है। ये स्टेटमेंट बिल्कुल, बी स्टेटमेंट बिल्कुल इनकरेक्ट है क्योंकि हेडक्वार्टर उसका ढाका बांग्लादेश में नहीं है। ढाका बांग्लादेश में आपका जो है बिम्स्टेक का जो है हेडक्वार्टर है, ठीक है। Bay of Bengal initiative of multi sector techno economic corporation, ठीक है, इसका जो है हेडक्वार्टर है। सार्क का हेडक्वार्टर काठमांडू नेपाल में है, याद रखना है। और बांग्लादेश उसका न्यू मेंबर नहीं है, अफगानिस्तान जो है उसका न्यू मेंबर है, याद रखिएगा, ठीक है। तो अफगानिस्तान जो है आपका याद रखना 2007 में जो जुड़ा था, ठीक है, काफ़ी पुराना हो चुका है अफगानिस्तान जो है, आपको याद रखना है। और ये से ये और तीन स्टेटमेंट बिल्कुल इनकरेक्ट है, ओनली एक स्टेटमेंट करेक्ट है कि सार्क में आपको जो है तीन परसेंट जो है वर्ल्ड एरिया देखने को मिलता है और 21% वर्ल्ड पॉपुलेशन देखने को मिलती है और 3.8% जो ग्लोबल इकोनॉमी देखने को मिलती है। तो ए ऑप्शन बिल्कुल जो करेक्ट है। सार्क जो है वो एक चार्टर के तहत आया था 8 दिसंबर उन्नीस सौ पचासी को। 8 दिसंबर उन्नीस सौ पचासी को जो है एक चार्टर के तहत जाता था, उसका चार्टर का नाम क्या था आपका? सार्क चार्टर था। क्या था उसका नाम? सार्क चार्टर था, ठीक है। और थर्टींथ जब एनुअल समिट हुआ था 2005 में तो उसका न्यू न्यू मेंबर बना था आपका अफगानिस्तान, ये भी आपको याद रखना है, ठीक है, ये आपको याद रखना है। तो चाइना और पाकिस्तान के साथ जो है वो टेंशन के बावजूद जो है वो आपका ये जो है आपका समिट नहीं हो पा रहा है, तो ए ऑप्शन बिल्कुल राइट आंसर है। नेक्स्ट देखो, which of the following military exercise is not related to India you and USA. India और यूएसए के बीच में कौन सी मिलिट्री एक्सरसाइज जो है वो नहीं होती है? याद रखो कोप इंडिया, टाइगर ट्रम्प, मालाबार, वज्र प्रहार और युद्ध अभ्यास, ये सब जो है वो आपकी इंडिया और यूएसए के बीच में होती है। तो अजय वॉरियर जो है आपकी यूएसए के बीच में नहीं होती है, वो आपकी यूके के बीच में होती है, इंडिया और यूके। तो डी ऑप्शन बिल्कुल राइट आंसर है। मालाबार में आपके चार देश आते हैं जिसमें क्वाड नेशन आते हैं आपके, quad nation India, USA, UK और ऑस्ट्रेलिया, ठीक है। आ, आपके जो है वो क्वाड नेशंस हैं ये, ठीक है। आप चेक कर लीजिएगा एक बार क्वाड नेशंस कौन कौन से हैं। यूके की जगह फ्रांस भी हो सकता है, कंफ्यूजन थोड़ा सा हो गया है, तो यहाँ पे जो है वो आप क्वाड नेशन चेक कर लीजिएगा। डी ऑप्शन बिल्कुल राइट आंसर है इसका। नेक्स्ट देखिए, the union cabinet has signed an agreement with which country for sending and accepting Indian workers and recruitment of Indian citizens to work in their country, what is what is the name of that country. अभी देखो एक यूनियन कैबिनेट ने जो एग्रीमेंट किया है किसी कंट्री के साथ कि वो अपने वर्कर्स वहां पर भेजेगा काम करने के लिए और उनके वर्कर्स जो है को जो है अपने यहाँ जो है वो देश में काम देगा, ठीक है। तो वो किस कंट्री के साथ हुआ है? वो आपका पुर्तगाल के साथ हुआ है। बी ऑप्शन बिल्कुल राइट आंसर है। पुर्तगाल आपको याद रखना है कि सबसे पहले भारत में आए यूरोपीय, ठीक है, यूरोपियन कौन थे? पुर्तगाली थे। वास्को डी गामा जो है वो चौदह सौ अठानवे में जो है वो भारत आया था, जिसने भारत की खोज की थी, याद रखिएगा। और सबसे आखिर में कौन से यूरोपीय गए थे आपके? वो पुर्तगाली ही थे। उन्नीस सौ इकसठ में जो गोवा को छुड़ाया गया था, गोवा को छुड़ाया गया था उनसे, याद रखना है। तो बी ऑप्शन बिल्कुल राइट आंसर है। पुर्तगाल की राजधानी जो है वो लिस्बन है और वेस्टर्न जो है आपका ये कंट्री है, वेस्टर्न जो आपका यूरोपियन कंट्री है, याद रखना है। चाइना की जो राजधानी है वो आपकी बीजिंग है और याद रखना शी जिनपिंग वहाँ पे जाओ राष्ट्रपति है। और याद रखो हैंड इन हैंड उनके साथ हमारी जो है मिलिट्री एक्सरसाइज होती है, याद रखना है। और इसराइल जो है आपकी, उनकी जो राजधानी है जेरूसलम है और उसके बीच में डिस्प्यूट चलता है, ठीक है। गोलन हाइट्स वहाँ पर जो है आपका जो है एक तरह से जो है जगह का नाम है, याद रखना है। और इसराइल में ही आपका जो है रविंद्रनाथ टैगोर के नाम पे जो एक रोड का नाम भी रखा गया है, ये भी आपको याद रखना है। और याद रखिए नफ्ताली बेनेट जो है वहाँ के प्रधानमंत्री है, ठीक है, ये आपको याद रखना है। तो यहाँ पे बी ऑप्शन बिल्कुल राइट आंसर है। नेक्स्ट देख लो, operation Vijay is related to, operation जो विजय है वो किससे संबंधित है? तो ऑपरेशन विजय है आपका पोर्टुगीज से जब गोवा को छुड़ाया गया था उन्नीस सौ इकसठ में, उससे संबंधित है। किससे संबंधित है? पोर्टुगीज से जब गोवा को छुड़ाया गया था उससे संबंधित है। तो बी ऑप्शन बिल्कुल राइट आंसर है, ठीक है, बी ऑप्शन बिल्कुल जो है वो राइट आंसर है। नेक्स्ट देखिए, Which of the following is the first European country to sign a memorandum of understanding on the establishment of Nalanda University? इनमें से कौन सी जो कंट्री है, कौन सी यूरोपीय कंट्री है जिन्होंने एक एमओयू साइन किया है नालंदा यूनिवर्सिटी को एस्टेब्लिश करने से रिलेटेड? तो याद रखो पुर्तगाल वो कंट्री है जो कि पहले ही यूरोपियन कंट्री है जिन्होंने एमओयू साइन किया है नालंदा यूनिवर्सिटी को जो है वो एस्टेब्लिश करने से रिलेटेड इंडिया के साथ। डी ऑप्शन बिल्कुल राइट आंसर है। नेक्स्ट देखिए, on 13 December 1946 the objective resolution was laid on the table by which of the following personality. देखो आपको पता है कि 13 दिसंबर 1946 को जो उद्देश्य प्रस्ताव जो है संविधान सभा में जो है रखा गया था, ठीक है, याद रखना है। तो वो किसके द्वारा रखा गया था? पंडित जवाहरलाल नेहरू के द्वारा लिखा रखा गया था। और याद रखना है 22 जनवरी उन्नीस सौ सैंतालीस को जो पास भी करवा दिया गया था, याद रखना है, ठीक है। डॉक्टर सच्चिदानंद जो सिन्हा थे वो 9 दिसंबर 1946 को संविधान सभा के जो अस्थायी तौर पर जो अध्यक्ष बनाए गए थे। डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जो 11 दिसंबर 1946 को स्थायी तौर पर अध्यक्ष बनाए गए थे, ठीक है, याद रखना है। बी आर अंबेडकर जी जो है जो थे आपके ड्राफ्टिंग कमेटी के जो अध्यक्ष थे, चेयरमैन थे। और ये याद रखना है कि इन्हीं को जो है आपका बी आर अंबेडकर की जो है संविधान का जो निर्माता कहा जाता है, ठीक है, ये आपको याद रखना है। तो ये थे आज आपके टॉप टेन क्वेश्चंस। आई होप आपको समझ आए हो, बिल्कुल डिस्क्रिप्टिव वे में क्वेश्चंस थे। आई होप आपको अच्छे लगे हों और ऐसे ही जो है मेरे को जो है ढेर सारा प्यार देते रहिएगा और लाइक कीजिएगा वीडियो को, शेयर कीजिएगा और सब्सक्राइब कीजिएगा। टेलीग्राम को ज्वाइन कीजिएगा, लिंक उसका डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाला हुआ है, वहाँ पे आपको पीडीएफ मिल जाएगा इसका। तो अभी के लिए फिलहाल इतना ही है, कल फिर मिलता हूँ एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, आपका दिन शुभ हो, जय हिंद।